प्रदामती नरेंद्र मोधी ने देश दी ब्रामद 400 बिलियन डॉलर दे टिच्चे उते पॉंचन दी शिलागा कीती मन की बाद प्रोग्राम द्रान नरेंद्र मोधी ने इस गालूते खुशी जताई की पारत दे लोकां दी समर्था दुनिया दे कोने कोने तक पॉंच रिया है नरेंद्र मोधी ने केहा कि विश्व विच योग अते आयूरवेद्दा रुजान बाद रहाए प्रदामदी ने देश दे नागरिकानू स्वच्ता लई अपने फर्ज निबॉंदा सदा दिता ग्रह मंत्री अमित्शा ने क्याए कि चंडिगड परसाशन दे करमचारियां तेकेंद सरकार दे सर्विस रूल लागू होंगे चंडिगड दौरे दुरान ग्रह मंत्री ने लोकानू 540 क्रोड रुपे दे प्राजेक्ट केते समर्पत पारदी पीवी सिंदु ने स्विस ओपन बैडमिंटन दा महिला सिंगल्स खिताब जित्या फाइनल वेच पीवी सिंदु ने बुसानन नू 21-21-28 नाल हराया तेहुन खबराविस्थार नाल प्रदामंती नरेंदर मोधी ने क्याए कि देश वड़े कदम उदो चुकदाए जदो सुप्रियां तो वड़े संकल्प हुंदेने अकाश्वन ने ते मन की बात प्रोग्राम दे स्तास्री कड़ी दुरान देशवासिया नो संबोधन कर देयां प्रदामंती ने कि हा कि पारत वलो 400 बिलियन डॉलर यानि 3 लख करोड रुपे दे ब्राम्द टीचे नो हासल करना जिकर कर दे कि हा कि दुनियां पारविच पारत दियां बढ़ियां वस्ता दी मांगवादरी है आते देश दी सप्लाई लड़ी दिन प्रति दिन होर मजब हो रही है अपने सुना होगा कि भारत ने पिछले सप्टा कि 400 बिलियन डॉलर यानि 30 लाग करोड रुपिये के एक्सपोर्ट का टार्गेट हासिल किया है पहली बार सुनने में लगता है कि यह अर्थ व्यवस्ता से जोड़ी बात है लेकिन यह अर्थ व्यवस्ता से भी जाधा भारत के सामर्थ भारत के पोटेंशल से जोड़ी बात है प्रदामुदी ने कहा कि साट्डे किसान, कारिगर, बुनकर, इंजीनियर अते छोटे उदमी, मेकीन इडिया दी ताकत दी बुनियाद ने उना कहा कि इना दी बदालत ही 400 बिलियन डॉलर दी ब्राम देटी टिचे नू हासल कीता ग्याई उना खुशी जताई कि पारत दे लोकां दी सम्रथा तुनिया दे कोणने कोणने विच पहुंच रिया पदामंती मोदी ने एक वार फिर लोकल लेई वोकल दा जिकर कार दिया उत्पादा नों गलोबल बनाओंदा सदा दिता एक समय में भारत से एक्सपोर्ट का आंकड़ा कभी 100 बिलियन कभी 1.500 बिलियन कभी 200 बिलियन तक हुआ करता था अब आज भारत 400 बिलियन डॉलर पर पहुँच गया है इसका एक मतलब यह कि दुनिया भर में भारत में बनी चीजों की डिमान बढ़ रही है दूसरा मतलब यह कि भारत की सप्लाई चेहन दिनों दिन और मजबुत हो रही है परदामुती ने किहा कि पूरे विश्व विच योग अते आयुर्वेद दारु जानवाद दाचारे है उना कतर विच 114 देशां दे नागरिकांवलो योग प्रोग्राम विच नवा विश्व रिकॉर्ड बनाँदा भी जिकर कीता परदामुती ने किहा कि मजूदा समय आयुश सन्नत दा बजार लगातार वड़ा हो रहा है चे साल पहला आयुर्वेदिक द्वाइयां था बजार बाई हजार क्रोड दे नेड़े तेड़े सी जो हुन एक लख चाली हजार क्रोड दे क्रीब पहुंच गया है आज पुरे विश्व में हेल्थ को लेकर भारतिय चिंतन चाहे वो योग हो या आयुर्वेदि इसके प्रती रुझान बढ़ता जा रहा है अभी आपने देखा होगा कि पिछले ही सप्ता कतर में एक योग कारकम का आयुजर किया गया इसमें 114 देशों के नागरिकों ने हिस्सा लेकर एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया इसी तरह से आयुजर इंडस्ट्री का बाजार भी लगातार बड़ा हो रहा है छे साथ पहले आयुजर से जुड़ी दवाईयों का बाजार 22,000 करोड रुपिय के आसपास का था आज आयुजर मैनुफेक्टर इंडस्ट्री एक लाग 40,000 करोड रुपिय के आसपास पहुंच रही है प्रदामदी ने सेहत सेक्टर वीच आयुजर स्टार्टप दा विशेश तोरते जिकर की था उन्हें केहा कि पारदी नौजवान उदमी नम्या संबावनावा पैदर कार रेने पदामंती ने प्रोसा द्वाया कि आयूश स्टार्टप गुनवत्ता अते उत्पाद्धा नाल जल्द ही दुनिया पर विच चा जानगे पदामंती मोधी ने केहा कि सेहत दा सिद्धा सबन स्वच्चता नालो ही जुड़िया होया है उना केहा कि मन की बाद प्रोग्राम विच स्वच ग्रहियां दे यतना नूँ उजागर कीता जानदा है पदामंती ने इस वार दे अजियां उदार नावांता जिकर कार दिया सारे नू नागरिक दे तौरते स्वच्चता ले अपने फर्ज निबौन दा सदा दिता स्टार्ट अप बडौल में भी आयूश आकर्षन का विशे बनता जा रहा है साथ क्यों हेल्ड सेर्टर के दूसरे स्टार्ट अप्स पर तो मैं पहले भी कई बार बात कर चुका हूँ लेकिन इस बार आयू स्टार्ट अप्स पर आपसे विशेश तोर पर बात करूँगा एक स्टार्ट अप है कपीवा इसके नाम में ही इसका मतलब छिपा है इसमें क का मतलब है कफ, पी का मतलब है पित और वा का मतलब है वाग मन की बाद इसकड़ी विच परदामंती ने जल संबाल दी लोड़ते जोर दीता और आपके हा कि पानी दी इक एक बूननों बचोन ली सानों कोशिश करनी चोई दी है और आपके हा कि साथे बच्चे वाटर वरियर्द बन के पानी बचोन विच मदद कर सकते ने पदामंती ने केहा कि देश विच अजादी का अमरित माउत सब जन पागिदारी दी नवी मिसाल बन रहे और आपके हा कि तई मार्च नू शुहीद दिवस मौके रश्टर ने अजादी दे नाइकां अते नाइकांवा नू याद कीता पदामंती ने केहा कि एपरल महीने विच असी पार्ती समाजते डूंगा प्रबाव चड़न वालियां महान सक्षियता महात्मा फुले अते बाबा साहिब अम्बेद कर दी जैनती मना रहें और ना केहा कि इनाइस सक्षियता ने पेदपाव अते असमानता देव खिलाफ वड़ी लड़ाई लड़ी सी पानी की एक एक बुंद बचाने के लिए हम जो भी कुछ कर सकते हैं वो हमें जरूर करना चाहिए इसके अलावा पानी की रीसाइकलिंग पर भी हमें उतना ही जोर देते रहना है घर में इस्तिमाल किया हो जो पानी गमलों में काम आ सकता है गार्निंग में काम आ सकता है वो जरूर दोबारा इस्तिमाल किया जाना चाहिए साथियों, अप्रेल के महने में हम दो महान विभूतियों की जनती भी मनाएंगे इन दोनों ने ही भारतीय समाज पर अपना गहरा प्रभाव छोड़ा है ये महान विभूतिया है, महात्मा फुले और बाबा साथ आम्बेड कर मात्मा फुले की जैन्ती 11 अप्रिल को है और बाबा साप की जैन्ती हम 14 अप्रिल को मनाएंगे इन दोनों ही महापुरुषों ने भेदभाव और असमानता के खिलाब बड़ी लड़ाई लड़ी मात्मा फुले ने उस दौर में बेटियों के लिए स्कूल खोले कन्या शिशु हत्या के खिलाब आवाज उठाई उन्होंने जल संकर से मुक्ति दिलाने के लिए भी बड़े अभियान चलाए साथियों महात्मा फुले की इस चर्चा में सावित्र भाई फुले जी का भी उलेक उतना ही जरूरी है स्वेत्र भाई फुले ने कई सो सब्सक्राइब फुले परंप्रानु चेते की था उन्हां किहा कि श्वेतांबर तेरापंथ ने नाकार्जज श्रीलता नू त्यागन नू अध्यात्मक संकल बनाया नरेंद्र मोधी ने 2014 विच लाल के ले तो रवाना हुई पैदल यात्रा दे महत्तम दे चारना पाया उन्हां किहा कि अजादी का अमरित महत्सफ दर्मियान देश समाश अते रश्ट्र दे प्रती कर्तव दी शुरुवात कर रियाए उन्हां किहा कि देश सबका सबका साथ सबका विकास सबका वि 12ब 2,000 टर्व तो करमचारियां पुलेगा। इन्यम लगू हुन तो बात चंडिगर्विच यूटी प्रती साशे नीजमा तो इलावा पंजाब्र खर्याना मचान चेछ steht Уॉल लागू हां। केंद्र गया मंत्री अमित शा ने कल चंडिगर दे लोका नू 560 क्रोड रुपे दी प्राजेक्टां दी सो गा दीती। उन्हाने कुल 6 प्राजेक्टां दी उद्गाटन कीता। इस मौके चंडिगर दी प्रसाशक ते पंजाब दे राजपाल बन्वारी लाल प्रोहित भी उ प्राजेक्ट दे उद्गाटन करनतों इलावा 34 प्राजेक्ट दे उद्गाटन मौके बोल दियां अमित शाने केहा कि प्रदामंती नरेंदर मोदी दी अगवाई विच आसी चंडिगर वासिया नूँ विश्व पद्री सुहूलतां प्रदान करके स्मार्ट सीटी दे संकल्पनू सकार करनप्रती वचन बधां। उना केहा कि चंडिगर नूँ पारदा ही नहीं सगो विश् वायर बनाया चारे। की का एक कंसेट देश के प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी की ने रखा और आदूनिक सेर की इस तरह से विक्सित होने चाहिए। दूर दर्सिता के साथ सहर की पाकी की भूमी नदी की भूमी का भी कैसे प्लानिंग किया जा सकता है। सुविदाओ को कैसे अपग्रेड किया जा सकता है। और वो सुविदाओ के अंदर सामन जस्य और उसकी एकिकृत कमान भी कैसे बनाये जा से। रख्या खोजते विकास संगठन ने किया आए कि पारत ने कल उडिशा टट दे चांदीपूर एक्युकृत टेस्ट रेंज विखे। दो मीडियम रेंज तर्तितों हवा विच मार करन वाले मेजाईलन था सफल प्रिक्षन गीता। ये उडान टेस्ट हाई स्पीड एरियल टार्गेट्स दे खिलाब फाइरिंग ट्राइल्स दे हिस्से वज्जो कीते गे। मेजाईल हवा विच ले टीच्या नू रोकन विच सफल हो गए आते उन्हाने मुकमल तोरते इना टीच्या नू तबाह कर दीता। रक्षम मंतरी राजना सिंग ने DRDO पार्थय फॉज अते सन्नत नू MRSAM फॉज दे सफलता पूरवक्ट टेस्टा ले वदाई दीती। औरना केहा कि इना सफल टेस्टा ने नाजुक रेंजा विच टीच्या नू रोकन विच हत्यार प्रनाली दी समर्था नू स्थापत कर दीता है। DRDO दे चेर्मेन डॉक्टर स्ती शुराडी ने केहा कि ए टेस्ट आतम ने परपार्थ लई मुक मील पत्थर ने। केंदरी बिजली मंत्राले ने सारियां बिजली कंप्रियां नू लेबर यूनियन सीटू दे आज शुरू होन वाली दो दिना हर्ता आल दे सद्धे दे मदे नजर एडवाईजरी जारी कीती है। जिस विच चौवी कंटे बिजली दी उपलब्धता नू जिकीनी बनौन लाई सारे बिजली प्लांटा नू जरूरी उपा करन दी सला दिती गया। सेंटर ओफ इंडियन ट्रेड यूनियन सीटू दे हर्ताल दे सद्धेकारन बिजली दी सप्लाई प्रबावत हो सकती है। पारदे एच एस परोणे इंडोनेश्या दे जॉन्थन क्रेस्ट्री हतों इकी बारा इकी बठारा नल हार गय अते इस तरह उप जेतू रहे। खबरादे बुल्टन साड़े दर्शक आरेन यू डीडी के जुलंदर दे यूटूब चैनल, फेस्बुक पेज अते ट्विट्टर हैंडलते भी देख सकते ने। इस देन आली खबरादे बुल्टन खत्म हुंद है, मैं मास्क लगाक के स्टूडियो तो बाहर जा रही हैं, बाहर जान वेले तुस्सी भी मास्क जरू लगाओ, आगे दो, नमस्कार